नमस्कार दोस्तों, मैं विजय प्रताप सिंह एक बार फिर आप सभी का आपके अपने YouTube channel Exampur Defence Warrior पे स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग देख ही रहे होंगे, आज एक नया टॉपिक स्टार्ट होने वाला है जिसे हम बोलते हैं एवरेज, हिंदी में इसको बोलते हैं औसत। सबसे पहले ये पढ़ने जर, समझने की ज़रूरत है कि औसत बोलते किसे हैं और ये हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में किसके काम आता है। अगर मैं आपको बात करूं, मान लीजिए मैंने कोई एक एग्जाम दिया, मैथ में मेरे 50 नंबर आए, इंग्लिश में मेरे 60 आए, हिंदी में मेरे 70 आए और ऐसे ही हर सब्जेक्ट में मेरे अलग अलग मार्क्स आए। अगर मैं बोलने लगूं सर इसका औसत बता दो, औसत का मतलब होता है एवरेज, तो आप क्या करोगे, सभी को जोड़ने के बाद उससे क्या कर दोगे, आप डिवाइड कर दोगे और वो आपका क्या निकल के आ जाएगा, एक औसत निकल के आ जाएगा, जिसे हम क्या बोलते हैं सर, एवरेज बोलते हैं। जैसे अगर मैं एवरेज की बात करूं तो मुझे एक बात समझ में आती है सर, एवरेज का मतलब होता है औसत, और एवरेज के लिए हम क्या करते हैं सर, एक फॉर्मूला होता है, वो क्या होता है, sum of all observation, sum of all observation upon number of observation, upon number of observation. इसका मतलब क्या होता है, मैं हिंदी में भी बताऊंगा, upon number of observation. Hindi में इसका मतलब होता है सर हमारे पास जितनी भी क्वांटिटी दे रखी है उनको क्या करना है, सबको जोड़ दो और जितने भी हैं उतने से डिवाइड कर दो, तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा सर, एवरेज निकल के आ जाएगा, हमारा औसत निकल के आ जाएगा। पूरा का पूरा चैप्टर इसी क्वांटिटी पे बेस्ड है, इसमें कोई नई चीज है ही नहीं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एक क्वेश्चन इसमें देखने को जरूर मिल जाता है और एक क्वेश्चन की वैल्यू भी अपने आप में बहुत बड़ी औकात रखती है। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले सभी लोग फटाफट एक बार लाइक शेयर वगैरह कर दें, जितने भी बच्चे हैं सारे के सारे वीडियो को लाइक कर दो और जितने भी अपने दोस्तों को शेयर कर दो, जो जितने नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। स्टार्ट करते हैं नया चैप्टर जिसका नाम है औसत। चलिए भाई, आपकी स्क्रीन पे आ गया है क्वेश्चन नंबर वन और फटाफट मुझे क्वेश्चन नंबर वन का आंसर दे दें और मुझे बताएं सर इसका आंसर क्या रहेगा। इसमें कुछ ऐसा दे रखा है, फाइंड द एवरेज, तीन क्वांटिटी हैं और उनका नाम दे रखा है मेरा sir A B C D E. तीन क्वांटिटी हैं और उनका आंसर दे रखा है A B C D E और आपको बताना है सर इनका आंसर एक्चुअल में रहा क्या होगा। आप देखते ही इसका आंसर बता सकते थे। सर आप मुझे एक चीज बताओ, मैंने अभी आपको बताया है कि औसत निकालने के लिए क्या करते हैं, सबको आप जोड़ दो और जितनी भी क्वांटिटी है उतने से डिवाइड कर लो तो आपका क्या आ जाएगा, औसत आ जाएगा। अगर मैं बात करूं तीन क्वांटिटी है सर, ए बी है, बी बी है और सी है, ये क्या कर दिया मैंने, तीनों को जोड़ दिया और तीनों को जोड़ने के बाद कितने से भाग कर दिया, तीन से। ये मेरा क्या निकल के आ गया सर, अगर मैं बात करूं तो ये मेरा निकल के आ गया औसत, एवरेज निकल के आ गया सर, औसत निकल के आ गया। क्या कोई ऐसा ऑप्शन में है? आप लोग गौर से देखना। हाँ जी बिल्कुल है, आप गौर से देखो ऑप्शन नंबर बी जो आपको दिख रहा है वो सेम टू सेम यही है। मैं देखते ही टिक मार के बता सकता था सर इसकी जो वैल्यू है वो ऑप्शन नंबर बी है। मतलब मुझे समझ में आता है कि मैं अगर आपसे बोलूं इसका सही ऑप्शन कौन सा है, आप बोलोगे सर इसका सही ऑप्शन है बी। बी को देखते ही मैं टिक कर सकता था और आगे बढ़ सकता था। बोलो यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत क्वेश्चन नंबर वन में नहीं, बिल्कुल नहीं रही होगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। काफी बच्चों के कमेंट आ रहे हैं, कमेंट सारे बच्चों के एकदम परफेक्ट हैं, किसी का भी एक दो बच्चे का गलत है तो उतना कोई बड़ी बात नहीं है। चलो फटाफट अगर मैं बात करूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोग दोगे। क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पे आ गया और फटाफट इसका आंसर दो। चलो बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है अगर मैं बात करूं। चलो कह क्या रहा है, फाइंड द एवरेज ऑफ, औसत बताओ किसका, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह और सत्रह, इसका औसत बताओ सर, इसका औसत क्या रहेगा। मैं इसका औसत देखते ही बता सकता था सबको मुंह जबानी जोड़ के। कैसे सर, ग्यारह और नौ हो जाता है मेरा कितना, बीस। अगर मैं बात करूं मेरा सत्रह और तेरह भी कितना हो जाता है बीस, सत्रह और तेरह भी कितना हो जाता है बीस, तो बीस और बीस कितना हो गया सर मेरा, ये कितना हो गया बीस और ये कितना हो गया तीस, तो तीस और बीस पचास, और बचा क्या मेरा सर पंद्रह और बच रहा है तो पैंतालीस। अगर मैं काउंटिंग करूं गिनती में एक दो तीन चार पांच से डिवाइड कर दो, अगर मैं इन सबको जोड़ता हूं तो सर मेरा आता है फोर्टी फाइव और पांच से भाग दे दूंगा, सॉरी ये कितना हो गया बीस और तीस पचास, पैंसठ आ जाएगा, ये सिक्सटी फाइव आएगा भाई, करेक्ट कर लो इसको। ये कितना आ जाएगा मेरा सिक्सटी फाइव और सिक्सटी फाइव को पाँच से डिवाइड करूंगा तो सर ये मेरा आ जाएगा कितना, तेरह पंजे पैंसठ। तो ऑप्शन नंबर जिस भी बच्चे का तेरह आ रहा है उसका एकदम सही जवाब है। काफी बच्चों के आंसर बिल्कुल तेरह आ रहे हैं। बोलो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत थी? बहुत ही आसान सा था, किसी को भी दिक्कत नहीं रही होगी। क्या करना था सर, इसको सीधा सीधा आपको करना था, सबको ऐड कर देते, जोड़ देते और उतने से डिवाइड कर देते तो मेरा क्या निकल के आ जाता सर, मेरा निकल के आ जाता एवरेज, जिसे हम क्या बोलते हैं सर, औसत बोलते हैं, वो मेरा फटाफट निकल के आ जाता है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट थ्री आपकी स्क्रीन पे आ चुका है और फटाफट इसका आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर मेरा क्या रहा होगा, चलो भाई क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बता दो फटाफट मुझे। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर मेरा क्या रहा है, आपकी स्क्रीन पे आ चुका है क्वेश्चन नंबर थ्री और फटाफट हल्का सा कठिन है लेकिन इसको कठिन तो मैं नहीं बोलूंगा, इसका आंसर आप ही दोगे। क्वेश्चन इस, कुछ इस तरीके से है, फाइंड द एवरेज, औसत बता दो किसका, one by two, one by three, one by four and one by six.
चार वैल्यू मुझे दी हुई है, एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा चार और एक बटा छः। इनका मुझे क्या बताना है सर? इनका बताना है मुझे औसत। इनका औसत क्या रहा होगा? आप देखते ही बता सकते थे, आप देखते ही बता सकते थे सर इनका औसत क्या होगा। मेरा काम क्या रहेगा सर? सबसे पहले काम करता हूं मैं सभी को जोड़ देता हूं, वन बटे टू, नेक्स्ट वैल्यू दे रखी है मेरी वन बटे थ्री, उससे जो नेक्स्ट वाली वैल्यू दे रखी है वन बटे फोर, और सबसे जो लास्ट में दे रखी है सर वन बाई सिक्स दे रखी है। सभी को मैं क्या करूंगा सर, ऐड कर दूंगा, जोड़ दूंगा। अगर मैं इन सभी को जोड़ता हूं और फिर उतने से डिवाइड कर दूंगा जितने नंबर हैं, डिवाइड मैं बाद में करूंगा, सबसे पहला काम रहेगा मेरा जोड़ना। तो आपको एक बात तो सभी को समझ में आ रही है, सबसे पहले तो मैं इसका एलसीएम लूंगा लेसे। तो एलसीएम लेने के लिए मैं क्या करता हूं, जो सबसे बड़ा नंबर होता है उसका टेबल पढ़ लो। इसमें सबसे बड़ा नंबर क्या दे रखा है सर, मेरा छह दे रखा है सबसे बड़ा नंबर। छह से मैं टेबल पढ़ूंगा, छह कम छह, चार से छह पूरा नहीं कटेगा तो और आगे पढ़ लो। छह दूनी कितना, बारह है, बारह छह से कटेगा सर, बिल्कुल कटेगा, चार से कटेगा बारह, बिल्कुल कटेगा, तीन से कटेगा, तो ये मेरा कितना आ गया सर, बारह निकल के आ गया एलसीएम। अगर मैं बात करूं दो से तो ये कितनी बार जाएगा सर, छह बार जाएगा, दो छिक्के बारह होते हैं, छह कम कितना आ जाएगा सर, छह आ जाएगा। अगर बात करूं इसकी तीन चौक बारह है, चार प्लस एक कितना आ जाएगा सर, चार आ जाएगा। अगर इसकी बात करूं चार तिया बारह, तीन एकम कितना आ जाएगा सर, तीन आ जाएगा। छह से बात करूं, छह दूनी बारह है और दो एकम कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। मतलब मेरी एक बात तो बहुत अच्छे से समझ में आ गई। अगर मैं इनको सभी को जोड़ूं तो सर मेरा कितना हो जाएगा, छह चार दस, तीन तेरह, दो पंद्रह। क्या मैं सर इसको पंद्रह बटे बारह लिख सकता हूं? हाँ जी बिल्कुल लिख सकता हूं, पंद्रह बटे बारह रहा होगा इस चीज में तो है, बिल्कुल समझ में आ रहा है सभी बच्चों को, जबरदस्त है, थोड़ा सा रह गया था। अगर मैं बात करूं इसकी तो सर इसकी वैल्यू दे रखी है तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह है, इसकी जो वैल्यू रही है वो कितनी रही है मेरी, पांच बटा चार आई है। सभी बच्चों का पांच बटे चार आ रहा है। लेकिन एक चीज और बताओ, औसत निकालना है सर, एवरेज, इसको जोड़ना नहीं था, इसको क्या करना था आपको, औसत निकालना था। तो आपको क्या करना पड़ेगा, पांच बटा चार ये तो आ ही रहा था, लेकिन ये कितने नंबर हैं सर, एक नंबर है, दो नंबर है, तीन नंबर है, टोटल चार नंबर है। तो चार से क्या कर दोगे आप, भाग दे दोगे इसको, चार से क्या दे दोगे सर, इसको डिवाइड कर दोगे। और जैसे ही आप इसको चार से भाग दोगे तो आपकी समझ में आ जाएगा सर इसकी जो वैल्यू रही होगी वो वैल्यू रही होगी पांच बटा सोलह, पांच बटा सोलह, five by sixteen, option number B. Option number B is the correct answer. जिस जिस बच्चे का ऑप्शन नंबर बी आ रहा है उसका एकदम जबरदस्त आंसर है, सही जवाब है। बोला।
यहां तक किसी को बच्चे को कोई भी दिक्कत हो तो पूछ सकता है। मैंने कुछ नहीं किया, सबसे पहले मैंने सभी को जोड़ दिया, सभी की वैल्यू मेरी निकल के एलसीएम आ गया था बारह है, दो छिक्के बारह, छह कम छह, तीन चौक बारह है, चार एकम चार, चार तिया बारह है, तीन एकम तीन। सभी को जोड़ने के बाद आ रहा था पंद्रह बटे बारह है, मैंने इसको छोटा कर लिया आसान के लिए, पाँच बटा चार आ गया। पाँच बटा चार तो आ रहा था, लेकिन ये चार मैंने एवरेज के लिए भाग दे देते हैं तो नीचे भाग दे दिया, पाँच बटा सोलह ऑप्शन नंबर बी जिस जिस बच्चे का आ रहा था बिल्कुल एकदम सही जवाब था। काफी बच्चों का एकदम परफेक्ट आंसर आ रहा है। बोलो यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत नहीं रही होगी, जबरदस्त था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन फोर थोड़ा सा लेंदी है, आप लोग इसको खुद करना, मैं नहीं बताऊंगा, फोर को मैं नहीं बताऊंगा, पर मैं आपके सामने ला देता हूं और इसका ऑप्शन बता दूंगा क्या रहेगा। चलो चलो भाई, छह टेबल दे रखी है आपकी स्क्रीन पे, क्या बोल रहा है, the price of the table दे रखा है, 732 है, 750 है, 690 है, 700 है, 700 है और 745 है। और इसका क्या पूछा है, find the average price of the table. Table का औसत मूल्य ज्ञात करो, औसत मूल्य बताना है। क्या आप इसको नहीं बता सकते थे? बिल्कुल बता सकते थे। कैसे? अगर मैं इन सभी को जोड़ूं, सात सौ बत्तीस, सेवन थर्टी टू प्लस आगे कितना दे रखा है मेरा सेवन फिफ्टी प्लस छः सौ नब्बे प्लस सात सौ तिरानवे प्लस सात सौ प्लस कितना आ जाएगा मेरा नेक्स्ट सात सौ पैंतालीस। अगर मैं इन सभी को जोड़ता हूं, आप सभी को जोड़ लेना तो मैं आपको वैल्यू बता देता हूं, इसको वैल्यू आ जाएगी चौवालीस सौ दस, फोर फोर वन जीरो। मैंने कैसे पता किया सर, मुझे ये मैंने 700 का एवरेज लेके इसको कर लिया, आप लोग खुद से कर लेना। चौवालीस सौ कितना आ जाएगा मेरा दस, लेकिन क्वांटिटी है कितनी तो आप गिनोगे one two three four five six, sir छः है तो इसको कितने से भाग दे दोगे सर, आप इसको छः से डिवाइड कर दोगे। बोलो यहां तक किसी को कोई दिक्कत ही नहीं। अगर मैं इसको छह से काट लूं तो सिक्स सेवन जा कितना होता है फोर्टी टू, छह सत्ते कितना आएगा बयालीस, दो बचा और ये एक आ गया, छह तिया कितना आ जाएगा अठारह, तीन जीरो, छह पंजे तीस, सात सौ पैंतीस कहीं ऑप्शन में है। हाँ जी बिल्कुल है, आप लोग देखोगे तो ऑप्शन नंबर बी दे रखा है सात सौ पैंतीस, इसका मतलब सात सौ पैंतीस जिस जिस बच्चे का भी आ रहा है एकदम परफेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही जवाब है। काफी बच्चों का एकदम सही जवाब आ रहा है सात सौ पैंतीस। कुछ था ही नहीं, ये क्वेश्चन था क्यों? ये क्वेश्चन इस एग्जामिनर ने आपका टाइम वेस्ट करने के लिए दिया है। अगर जो बच्चा इसको करने बैठ जाएगा, जोड़ने बैठेगा, कुछ तो टाइम लगेगा उसको, क्योंकि एवरेज निकालना तो सबको आता है, एवरेज निकालना तो कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ वेस्ट ऑफ टाइम है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है और फटाफट इसको बताएंगे क्वेश्चन नंबर फाइव को। मैं आप लोगों को टाइम देता हूं, सबसे पहले आप लोग खुद से ट्राई करेंगे फिर मैं बताऊंगा। कह क्या रहा है, what will be the average of first ten counting number. पहले दस संख्याओं का क्या बताना है आपको, औसत बताना है, पहली दस संख्याओं का औसत। Find what will be the average of first ten counting number, पहली दस संख्याओं का औसत, मतलब एक से लेके दस तक का औसत करना है। मैं इसको सर देखते ही बता सकता था इसका आंसर क्या आएगा, पर फिलहाल मैं आपको टाइम देता हूं एक मिनट का, मुझे आप करके बताओ सर इसका आंसर मेरा क्या रहा होगा। सबसे पहले आपको बताना है इसका आंसर मेरा क्या रहा है। मैं इसको मुंह जबानी बता सकता था, क्या मेरा आंसर ए रहेगा, बी रहेगा, सी रहेगा या डी रहेगा। चलो मैं अगर बात करूं, पहले मैं इसको बेसिक से बताऊंगा फिर डायरेक्ट बता देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। बेसिक से मैं करूंगा तो हर बच्चा ऐसे ही करेगा, एक से दस तक one plus two plus three plus four plus five plus six, आगे बात करूं plus seven plus eight plus nine और प्लस टेन। पहले दस का पूछा है तो दस। अगर आप इन सभी को जोड़ोगे तो आपका कितना आ जाएगा, दस तो ये है ही, नौ और एक कितना हो जाएगा दस, बीस हो गया, आठ और दो दस कितना हो गया तीस हो गया, सात और तीन कितना हो गया चालीस हो गया, छः और ये कितना हो गया पचास हो गया, पचपन। इन सभी का जो जोड़ आएगा कितना होता है पचपन। हालांकि ये आप लोगों को बच्चों को याद होना चाहिए, एक से दस तक का जितना भी सम होता है, जोड़ जो होता है वो कितना होता है फिफ्टी फाइव, पचपन होता है। बात सही है, लेकिन इसमें डिजिट कितनी दे रखी है, आप बोलोगे सर डिजिट दस दे रखी है। औसत निकालने के लिए मैं क्या करता था, sum of all observation upon number of observation. तो सम कितना आ गया मेरा पचपन और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन मेरा कितना दे रखा है सर दस दे रखा है। पचपन बटे दस, अगर मैं इसको कैलकुलेट करूंगा तो आप सभी लोग जानते हो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरी फाइव पॉइंट फाइव। फाइव पॉइंट फाइव कहीं ऑप्शन में है? हाँ जी बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर सी। जिस जिस बच्चे का ऑप्शन नंबर सी आया है उसका एकदम परफेक्ट आंसर है, सही जवाब है। बोलो यहां तक किसी को कोई दिक्कत थी नहीं। देखो इसको मैं एक बेसिक तरीके से और कर सकता था, कैसे, गौर देना। एक फॉर्मूला और होता है एवरेज निकालने का, क्या, फर्स्ट नंबर, पहला number first plus last number, आखिरी number, L A S T last number, first plus last divide by दो, दो कर दो। कैसे, पहला मेरा कितना दे रखा है एक, लास्ट कितना है दस और बटे कितने से दो, ग्यारह बटा दो कर दोगे तो ग्यारह बटा दो किसकी वैल्यू होती है सर, ग्यारह बटा वैल्यू होती है फाइव पॉइंट फाइव की।
पाँच पॉइंट पाँच की। जिस बच्चे का भी फाइव पॉइंट फाइव था, बिल्कुल ज़बरदस्त आंसर था। ट्रिक से करो, ज़बरदस्ती नहीं करनी है। अगर ज़बरदस्ती करोगे ना तो बेटा कहीं ना कहीं गलती कर दोगे, लेकिन अगर ऐसे करोगे, अगर इसी को मैं थोड़ा सा जोड़ने लग जाऊं कायदे से, तो मेरी कम से कम दो से तीन मिनट इस चीज़ में ही बर्बाद हो जाएंगी। लेकिन अगर मुझे ये चीज़ पता है कि first plus last divide by two, तो दस तक क्या पचास तक पूछ ले। अगर इसमें पचास तक पूछ लेता तो क्या आप पचास तक जोड़ पाते? भाई एक दो तीन चार पचास तक सोच रहे हो, कितना लंबा टफ पड़ जाता। लेकिन इसमें क्या पचास प्लस एक कितना इक्यावन, और इक्यावन बटे दो कितना आ जाता है, साढ़े पच्चीस आंसर आ जाता है एक मिनट में। बोलो, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। काफ़ी बच्चों के एकदम फटाफट आंसर आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, और फटाफट इस क्वेश्चन नंबर सिक्स का सारे बच्चे आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स मेरा क्या कहना चाह रहा है, चलो चलो भाई, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पे आ गया है और फटाफट इसका आंसर बताएंगे। क्वेश्चन मेरा क्या कह रहा है, find the average of first six multiple of three. पहले छह तीन के मल्टीपल का औसत बता दो। जैसे तीन तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, तीन छिंग अठारह। इन सब का क्या करना है सर, इन सब का आपको औसत निकालना है फटाफट। एक तरीका तो यह है कि तीन का मैं टेबल पढ़ूं और जितने भी लोग हैं छह से मैं डिवाइड कर दूं तो भी आंसर आ जाएगा। दूसरा तरीका ये, तीन का मल्टीपल पूछा है छः, तो छः प्लस एक करके मैं अगर इसको दो से भाग दे दूं, first plus last divide by two, तो भी मेरा आंसर आ जाएगा। दोनों तरीके से मैं बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, गौर से देखो। काफ़ी बच्चों का बिल्कुल ज़बरदस्त आंसर आ रहा है। कुछ बच्चों का मैं बात करूं तो आ, सी भी है, बी भी है, और टेन पॉइंट फाइव भी आ रहा है, एट भी आ रहा है, नाइन भी आ रहा है। ज़बरदस्त है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त है। कैसे भी कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी। चलो अब गौर देना जरा थोड़ा सा, मैं बता देता हूँ कैसे करना है। सर बोल रहा है फर्स्ट सिक्स बोल रहा है थ्री के, तो सबसे पहले रहा होगा थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री फाइव जा फिफ्टीन। कितना आ गए पाँच, और थ्री सिक्स जा एटीन। यही बोल रहे हैं। अगर मैं इन सभी को जोड़ देता हूँ, सभी को क्या कर दिया मैंने, ऐड कर दिया, जोड़ दिया, तो मेरी एक बात तो समझ में आती है, अठारह और बारह कितना हो जाएगा तीस, तीस और ये कितना हो जाएगा तीस, चालीस, पचास, दो कम हो जाएंगे साठ, तिरसठ, सिक्सटी थ्री आ जाएगा। और सिक्सटी थ्री को अगर मैं छः से भाग दे दूं तो ये आ जाएगा सर कितना, टेन पॉइंट फाइव आंसर आ जाएगा। आप ऐसे निकाल सकते थे, इसमें कोई बात नहीं थी, बहुत आसान सा था, ठीक है। लेकिन मैं थोड़ा सा दिमाग लगाओ, क्या मैं इसको तीन मल्टीप्लाई वन लिख सकता था? तीन को, हाँ जी लिख सकता था। आगे मैं बात करूं तीन मल्टीप्लाई दो लिख सकता था, छः को हाँ जी लिख सकता था। ऐसे ही करते करते लास्ट में जो रहा होगा तीन मल्टीप्लाई छः लिख सकता था, तीन छः कितना अठारह, बिल्कुल लिख सकता था। इसमें से अगर मैं तीन कॉमन निकाल दूं बाहर तो ये कितना रहा है one plus two plus three, और ये कहाँ तक रहा होगा मेरा छः तक, ये तो रहा है। छः का मैं अगर औसत निकालूं तो मैंने क्या बताया था, first plus last divide by two, तीन तो मेरा बाहर रहेगा ही रहेगा, तीन मेरा बाहर रहेगा। फर्स्ट मेरा कितना दे रखा है सर, फर्स्ट दे रखा है एक, लास्ट कितना दे रखा है सर, लास्ट है मेरा छह, one plus six divide by two. आप इसको कर लो कितना, तीन मल्टीप्लाई सात बटा दो, तीन सत्ते इक्कीस और इक्कीस बटा दो कितना होता है मेरा साढ़े दस, टेन पॉइंट फाइव। आप ऐसे भी निकाल सकते थे, आप वैसे भी निकाल सकते थे, दोनों से जो भी आंसर आएगा वो हमेशा सिमिलर आएगा, सेम आएगा। बोलो यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत थी, सेम ही आंसर था, चाहे ऐसे निकाल लो चाहे वैसे निकाल लो, या तो तीन बाहर निकाल के कर लो, या अगर नहीं समझ में आ रहा कोई भी दिक्कत हो रही है तो सबको जोड़ के कर दो, कोई बड़ी बात नहीं है। औसत जो होता है बेटा, औसत का मतलब होता है सभी को जोड़ के जितने भी नंबर हैं उतने से आप भाग दे दो तो आपकी औसत की वैल्यू निकल के आ जाएगी। बोलो यहां तक कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे फटाफट डिस्प्ले होने वाला है, इसका आंसर बताओ, क्वेश्चन नंबर सेवन। चलो क्या बोल रहा है, find the average of all prime number between twenty and forty. ये लास्ट में जो है इसको कुछ देर के लिए भूल जाओ, ये दरअसल इसका था ट्वेंटी एंड फोर्टी, ये जो दे रखा है ना ये बीस और चालीस, ये हिंदी वाला पोर्शन है। बीस और चालीस के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात करो। बीस और चालीस के बीच जितनी भी अभाज्य संख्या है, प्राइम नंबर है, उन सब का क्या बोल रहा है, औसत बोल रहा है, एवरेज बोल रहा है। अगर मुझे प्राइम नंबर अच्छी तरह पता है तो मैं इसको बहुत ही आसानी से निकाल सकता था। क्या रहेगा, आप सभी लोग जानते हो बीस और चालीस के बीच सबसे छोटा प्राइम नंबर तेईस होता है, तेईस के बाद उनतीस होता है, फिर इकतालीस होता है, फिर सैंतालीस होता है। अगर मैं इन सबको जोड़ देता हूं तो मेरा क्या आ जाएगा, मेरा कितना आ जाएगा एक सौ, मेरा कितना आएगा भाई, कर लो कोई दिक्कत नहीं है। देखो सबसे पहले अगर मैं बीस के ऊपर की बात करूं, बीस और कितने के बीच चाहिए सर, बीस और चालीस के बीच में वैल्यू चाहिए, तो मेरा कितना रहा होगा सर, एक वैल्यू रही है मेरी तेईस, दूसरी वैल्यू रही है सर मेरी उनतीस, तीसरी वैल्यू आ जाएगी सर मेरी इकतीस और चौथी वैल्यू आ जाएगी मेरी सैंतीस।
बोलो कोई दिक्कत नहीं। अगर मैं एक इसमें दे दूं तो ये तो मेरा तीस तीस कितना हो गया साठ, और तीन इधर दे दूं तो ये कितना हो गया सौ, एक सौ बीस। अगर मैं इन सभी को जोड़ता हूं, सम करता हूं, आप लोग कर लेना। मैंने क्या किया, मैंने अपने हिसाब से जोड़ लिया। कैसे, यहाँ एक एक्स्ट्रा है, यहाँ एक कम है, तो तीस दूनी साठ कर दिया। यहाँ मैंने क्या किया, यहाँ पे तीन एक्स्ट्रा है बीस से, यहाँ तीन कम है तो यहाँ चालीस बना दिया, यहाँ बीस, तो चालीस और बीस साठ, साठ और साठ कितने होते हैं, एक सौ बीस होते हैं। अब क्या बोलना है सर, एवरेज होना है, औसत। कितने नंबर हैं, चार, चार से भाग दे दूंगा तीस। जिस भी बच्चे का तीस आ रहा था, मतलब ऑप्शन नंबर ए, जिस बच्चे का भी ऑप्शन नंबर ए आ रहा था उसका परफेक्ट है। काफी बच्चों का ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, बिल्कुल जबरदस्त आंसर है। बोलो यहाँ तक किसी को कोई भी दिक्कत रही हो तो बता दो मुझे। बहुत ही आसान सा टॉपिक था, इसमें कुछ ऐसा नया नहीं था या कोई समझाने वाली बात रही होगी इसमें। बहुत ही हमको क्या करना है, सीधा सीधा एवरेज निकालना है। और औसत का मतलब क्या होता है कि आप सभी को जोड़ दो और जितनी भी वैल्यू है उससे क्या कर दो, आप डिवाइड कर दो, भाग दे दो, तो आपका क्या निकल के आ जाएगा सर, औसत, एवरेज निकल के आ जाएगा आपका। बोलो, चाहे प्राइम नंबर का पूछ ले, कभी कभी क्या होगा इवन का भी पूछ सकता है, ओड का भी पूछ सकता है, तो उसमें लॉजिक यही लगाना है, चाहे सम का पूछे, विषम का पूछे, इवन का पूछे, ओड का पूछे, बस ये याद रखना अगर आपने सम निकाल लिया तो उतने नंबर से आप डिवाइड कर दो, आपका औसत आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है और फटाफट इसका आंसर बताएंगे। Question number eight, question number eight आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट चलो। जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इसका आंसर बताएंगे। आंसर क्वेश्चन मेरा क्या कह रहा है एक बार देखना। What is the average of 2 kilogram, 200 gram and 500? 2 kilogram, 200 ग्राम और 500 ग्राम का क्या चाहिए सर, औसत चाहिए। फटाफट आप लोग करके दिखा दो सर इसका। ये इससे आसान क्वेश्चन तो हो ही नहीं सकता, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है और हर कोई इसको कर चुका होगा, मुझे भरोसा है। चलो भाई फटाफट इसको करके बताएंगे सर। सबसे पहले मुझे आप ये बता दो, अगर किसी को एक चीज पता है एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, तो आप बोल दोगे सर एक हजार ग्राम होते हैं। एक किलोग्राम में जो ग्राम होते हैं सर कितने होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम होते हैं, एक हजार ग्राम होते हैं। तो एक किलोग्राम की वैल्यू कितनी आ गई सर, वन थाउजेंड ग्राम आ गई, एक हजार ग्राम प्लस। ये कितना रहा है सर, दो सौ ग्राम रहा है, दो सौ ग्राम प्लस। इसकी जो वैल्यू है कितना रहा है, ये पाँच सौ ग्राम रहा है, फाइव हंड्रेड ग्राम। सभी को जोड़ के अगर मैं तीन से भाग दे दूं तो मेरी वैल्यू निकल के आ जानी चाहिए। तो कितना आएगा, पाँच दो सात बटे तीन, सत्रह सौ। अब कुछ गड़बड़ कर दी क्या? What is the average of two kilogram, एक नहीं है दो किलोग्राम है, तो दो किलोग्राम में दो हजार ग्राम होंगे, दो हजार। अब आ जाएगा भाई पाँच और दो सात, सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ ग्राम बैठ रहे हैं और सत्ताईस सौ ग्राम को आप तीन से भाग कर दोगे, कुछ कट रहा है तो आप काट भी सकते हो। कैसे? तीन नाम सत्ताईस, नौ सौ ग्राम। कहीं ऑप्शन में 900 ग्राम दे रखा है तो वही वैल्यू हो जाएगी मेरी ऑप्शन नंबर सी। बोलो बच्चों, option number C is the correct answer. जिस बच्चे का भी ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, काफी बच्चों का एकदम परफेक्ट आंसर है, उसका एकदम सही जवाब है। Option number C is the correct answer. बताए यहाँ तक किसी को कोई भी दिक्कत? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, किसी को भी कोई भी दिक्कत नहीं रही होगी। बोलो, बहुत आसान था, एक बार आप खुद से इसको ट्राई कर लो। चलो ये बताओ, दिवाली कैसी मनी सभी बच्चों की? मजा आया दिवाली में? सभी बच्चों ने खूब अच्छे से मिठाइयाँ खाई होंगी हैं। मैंने भी खूब पटाखे छोड़े, वो जो छोटे छोटे होते हैं ना, वो क्या बोलते हैं उनको, एक लड़ी टाइप में होता है, एक तरफ आग लगा दो, एकदम बड़ा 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 बहुत तेज आवाज़ें होती हैं। हालांकि साउंड पॉल्यूशन तो नहीं करना चाहिए, गंदी बात है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत आप कर सकते हो, बहुत ज़्यादा नहीं कि एकदम धुएं धुआं हो रहा है, वो उतना सब नहीं चलता है। छोटे बच्चे हो तो उतना आप अभी नहीं करोगे तो कब करोगे, हैं? ये बचपन दोबारा नहीं आएगा, तो आप आराम से कर सकते हो। मिठाइयाँ भी खूब खाई होंगी, घर पे बनी होंगी, रिश्तेदारों ने भी काफ़ी लाए होंगे, मौज मस्ती एकदम बिंदास हंसी मजाक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। सब लोग बोल रहे हैं, वो बोल रहा है कि मैं पढ़ाई नहीं की। बहुत अच्छा किया बेटा, पढ़ाई नहीं की। कौन करता है पढ़ाई दिवाली पे? कौन करता है? दिवाली ख़त्म हो जाए तब आराम से मन लगा के करना, ठीक है। चलो क्या कह रहा है आपकी स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन आया, क्वेश्चन नंबर नाइन। फटाफट इसको बता दो, क्वेश्चन नंबर नाइन मेरा क्या रहा है, बच्चों वाला क्वेश्चन है, question number nine. Question number nine गौर देना जरा, और सभी लोग आप ही इसका आंसर दोगे। चलो चलो भाई, क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है और फटाफट आप लोग इसका आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर बता दो। बहुत ही बच्चों वाला क्वेश्चन है। एक अब याद, याद हो तो शुरू में मैंने एक चीज आपको बताई थी, एवरेज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, sum of all the observation upon number of observation. मतलब सभी ऑब्जर्वेशन को क्या कर लो, जोड़ दो और अपॉन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन वो किसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी सर, एवरेज की वैल्यू निकल के आ जाएगी, औसत की वैल्यू निकल के आ जाएगी। उसी चीज को हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
उसी चीज को हम यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। कैसे? If the average of 20 number is 100, 20 नंबरों का जो औसत है वो कितना दे रखा है सर? 100 दे रखा है। Then find the sum of the number. मैं देखते ही बता सकता था सर इसका आंसर क्या रहेगा, कैसे, गौर देना एक बार। मैंने सर एक नंबर बताया है आपको एवरेज निकालने का, औसत निकालने का। औसत निकालने का क्या होता है? Sum of all observation, sum of all observation upon number of observations. Observation, observation का मतलब होता है संख्याएं, upon number of observation, number of observation. अगर किसी बच्चे को ये कंसेप्ट समझ में आ रहा है तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। कैसे, क्या बोल रहा है? If the average of 20 number is 100, कितना औसत दे रखा है सर? 100 दे रखा है। कितनी ऑब्जर्वेशन है सर? 20 ऑब्जर्वेशन है, 20 20। पूछा क्या है? सम ऑफ, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन बता दो, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन बता दो, ये चीज पूछा है। क्या आप इसको देखते ही नहीं बता सकते थे? क्या आप इसको देखते ही नहीं बता सकते थे? चलिए, क्या आप इसको देखते ही नहीं बता सकते थे कि इसका आंसर क्या आएगा? बिल्कुल बता सकते थे। इसकी आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, 100 में आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो मेरा कितना आ जाएगा, यहाँ से 20 की मल्टीप्लाई करके 3 जीरो आ जाएंगी और 3 जीरो वाला ऑप्शन मेरा कितना आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। जिस जिस बच्चे का भी ऑप्शन नंबर ए आ रहा है उसका एकदम परफेक्ट जवाब है, सही जवाब है। बोलो, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं, सभी बच्चों का एकदम सही आंसर आ रहा है, कोई बिल्कुल दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ जाता है, फटाफट कुछ नहीं करना, सीधा सीधा मुझे यहाँ से मल्टीप्लाई करके आंसर बता सकता था, इसमें तो कोई बहुत बड़ी वाली बात थी नहीं। क्वेश्चन नंबर 10 आपकी स्क्रीन पे आ चुका है और फटाफट क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर दीजिए। चलो भाई, इसका तो आंसर आप ही दोगे। आंसर मेरा क्या बोल रहा है सर, गौर देना एक बार। आंसर मेरा क्या बोल रहा है, क्वेश्चन मेरा बोल रहा है the average of 7.5, 3.2 and 11.3, 24, 20.5 and x is 10, find the value of x। कहने का मतलब ये कहना चाह रहा है सर मेरे पास 5 नंबर थे, जिसमें से चार नंबर मेरे दिए हुए हैं। पहला था 7.5, दूसरा था 3.2, तीसरा था मेरा 11.3, चौथा था 20.5, पांचवा मेरा कुछ नंबर है। और इनका औसत कितना आ रहा है सर? 10 आ रहा है। तो 10 जब औसत आ रहा है, 5 है तो 10 पंजे 50 रहा होगा। अब ये देख लो, इनको जोड़ के अगर मैं 50 में से माइनस कर देता हूं तो मेरा आंसर फटाफट मेरी स्क्रीन पे आ जाएगा। कैसे, आप गौर देखना सर थोड़ा सा, क्या आप दे रहा है। देखो अगर मैं बात करूं आपसे, अगर मैं बात करूं आपको कि सर 7.5 सबसे पहला दे रखा था 7.5, अच्छी बात है। नेक्स्ट दे रखा था मेरा 3.2, सही बात है। नेक्स्ट था मेरा 11.3, 11.3 अच्छी बात है, 20.5। और एक वैल्यू और थी जिसे हमने क्या बोला था सर, x बोला था। ये कितने से कितनी संख्या है, 1 2 3 4 5 है सर। 5 से डिवाइड करने के बाद इसमें जो ये बच रहा है शेषफल, सर ये शेषफल जो बच रहा है वो कितना बच रहा है, 10 बच रहा है। क्या मैं यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूं? हाँ सर बिल्कुल कर सकता हूं। 10 पंजे कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा, 10 पंजे 50। आप ये बताओ 50 तो है ही, इन सबको जोड़ के मेरा कितना आ रहा है, तो आप इनको जोड़ सकते हो। इनकी जो वैल्यू आएगी 7.5, 3.2, 11.3 और 20.5। आप इन सभी को जोड़ दो, गौर देना, 5 3 8 2 10 और 5 15 का 5, कैरी कितना लग जाएगा 1, 7 3 10 11 और 1 12 का 2, कैरी लग जाएगा 1, 2 3 4, ये कितना आ जाएगा सर 42.5 आ जाएगा। ये जो रहेगा वो 42.5 आ जाएगा। बिल्कुल परफेक्ट है। क्या आप 50 में से 42.5 नहीं माइनस कर सकते सर? आप अगर 42 में से 50 में से 42.5 माइनस करोगे तो ये आ जाएगा सर आपका 7.5, 7.5, ऑप्शन नंबर डी। जिस जिस बच्चे का ऑप्शन नंबर डी आ रहा है उस बच्चे का एकदम परफेक्ट आंसर है। अगर मैं बात करूं तो काफी बच्चों का एकदम सही जवाब आ रहा है। कुछ बच्चों का 4.5 भी है, कुछ 6 पॉइंट, हालांकि 4.5 तो ऑप्शन में भी नहीं है, 6.5 भी आ रहा है, 7.5 भी। थोड़ा सा स्मार्ट बनने की जरूरत है। करना क्या है, क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन की नस को पकड़ो कि ये क्वेश्चन कह क्या रहा है। भले देखो एक चीज याद रखना, अगर मुझे क्वेश्चन समझ में आ गया कि ये पूछना क्या चाह रहा है, मुझे उसको निकालने में ना सिर्फ कुछ ही सेकंड लगेंगी। अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो मैं पेन को कितना भी चलाता रहूं, कितने भी जोड़ घटाने करते रहूं, मेरा आंसर कभी भी मैच नहीं करेगा। आपको क्या करना है, पहले ही जो क्वेश्चन की फीलिंग है, एक्चुअल में क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है वो गौर से उसको समझो, जब वो समझ में आ जाए अच्छी तरह से तब क्वेश्चन लगाना स्टार्ट करो। अगर एग्जाम में एक चीज का और ध्यान रखना कि अगर मान लो किसी तरीके से क्वेश्चन नहीं आना है तो बेटा उस पर टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, फटाफट नेक्स्ट पे निकल जाओ। अगर उस पर टाइम वेस्ट करोगे तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आप अपना लॉस कर रहे हो, और लॉस करने का बेटा कभी-कभी छोटी-छोटी सी चीजें ना बड़ी परेशानी दे जाती हैं। बात समझ में आ रही है? चलो कोई दिक्कत नहीं। आपको क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखना आपकी स्क्रीन पे आ गया, फटाफट इसका आंसर देंगे और यही मेरा आज का लास्ट रहेगा। चलो इसको छोड़ो, नेक्स्ट चलो, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। चलो आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आ गया है और इसका फटाफट क्वेश्चन आप ही देंगे, सारे बच्चे इसका आंसर दे दो। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सर मेरा आंसर क्या रहेगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, मैं बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है sir, the average of five quantity is six. पांच क्वांटिटियों का जो औसत है सर छह दे रखा है। आगे the average of the three of them is four, पहली तीन का जो औसत है वो कितना दे रखा है, चार। What is the average of remaining quantity, sir जो बाकी की बची हुई क्वांटिटी है उनका औसत मुझे बता दीजिए, उनका औसत मेरा क्या रहेगा वो मुझे पता करना है। बोलो, बहुत आसान सा है, इसको तो आप देखते ही बता सकते थे सर बचे हुए क्वांटिटी का जो ऑप्शन रहेगा मेरा क्या रहेगा, कैसे। पहले आप लोग इसको खुद से ट्राई करना। पांच क्वांटिटियों का औसत छह है, इसका मतलब सम जो रहा होगा वो कितना रहा होगा सर, फाइव इंटू सिक्स, इनका जोड़ जो रहा होगा वो टोटल सम रहा होगा कितना, थर्टी। फाइव सिक्स जा कितना होता है, थर्टी। आगे क्या बोल रहा है, the average of three of them is four. पहले जो तीन का एवरेज है, अगर मैं बात करूं नंबर की, नंबर की, चलो पहले जो तीन का औसत है इसमें क्या दे रखा है सर, पहले तीन का औसत चार दे रखा है, तो तीन चौक कितना आ जाएगा सर, तीन चौक आ जाएगा मेरा बारह है। आप मुझे एक चीज बताना, तीस में से बारह घटा दूंगा तो सर मेरा कितना बचेगा, तीस में से बारह घटाने के बाद सर मेरा बच रहा अठारह। तीस में से आप बारह माइनस कर दोगे तो आपको कितना बचेगा, अठारह बचेगा। और क्वांटिटी की बात करूं, शुरू में पांच लोग थे, पांच क्वांटिटी थी, पांच तादाद थी, जिनमें से तीन तो हो गई। अगर मैं माइनस करूं तो तादाद दो जो बची होंगी वो कितनी बची है, दो। मतलब दो क्वांटिटियों का जो सम दे रखा है वो कितना दे रखा है, अठारह। लेकिन औसत में कितने का निकालना है सर, एक क्वांटिटी का सम निकालना है, तो अठारह बटे अगर मैं दो कर दूं तो ये मेरा कितना निकल के आ जाएगा सर, नौ निकल के आ जाएगा। कोई ऑप्शन में नौ है, अगर आप गौर दोगे तो आपको सर बिल्कुल दिखेगा।
क्या? Option number C. Option number C, जिस जिस बच्चे का ऑप्शन नंबर सी आंसर है उसका एकदम परफेक्ट आंसर है। बताइए यहां तक किसी को कोई दिक्कत थी? ज्यादातर बच्चों ने आज के आंसर जितने भी किए हैं सभी बच्चों ने मिलकर सही किए हैं, एक भी बच्चे का आंसर गलत नहीं है। बात समझ में आई? चलो उम्मीद है आज का लेक्चर सभी बच्चों को, सबसे पहले आप मुझे ये बताओ आज का लेक्चर सभी बच्चों को कैसा लगा है? क्वेश्चन कैसे थे? मुझे पता है आसान क्वेश्चन थे, लेकिन ये क्वेश्चन सिक्स्थ लेवल के थे, सिक्स्थ पे बहुत ज़्यादा लेवल नहीं बढ़ा सकते। आज जो मैंने कराए हैं ये question Sainik public school, Navodaya public school और मिलिट्री पब्लिक स्कूल तीनों के लिए हैं। मतलब एक ही तैयारी करो और सेम के सेम क्वेश्चन आपको तीनों जगह ही मिलने वाले हैं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा आप कोई भी बुक ले लेना, उस बुक को लगाना, उसमें आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा। फिर भी कोई भी क्वेश्चन रुकता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट डाल देना, मैं उसको देख के आपको रिवर्ट कर दूंगा। इतनी सी बात सभी बच्चों को समझ में आ गई होगी। चलो भाई, चलो लेक्चर को यहीं ख़त्म करते हैं। जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया है वीडियो को वो बच्चे लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।